कि भी खिला सकते स्वामा से जब पगरूगी तो यह बहुत ही आसाने से बहुत ही सुन्दर से खा लाए गए दिख लेगे हैं हेलो फेंड वेल्किन तुमाई चैनल बिजनिस लेंड एंबी तो यह देख सकता है बहुत ही सोटा बेबी पेरोट है तो के है मेरा गाउ के पार्स जो तूफाने में एक पेर तूट गिया था तो इसमें दो से तीन बच्चा था तो दो बच्चा तो रहा काफी बरा था इससे तो कोई दूसरा लेके गया तो यह बहुत छोटा था कि तो एक गाउ का एक भाई ने तो मेरा बास लेके आया को दोस दिन पहले लाया था जो इसका फीदर बेगरा कुछ भी नहीं आया था तो आभी तो इसका बहुत सारे प्रीदर आ गया है बहुत अच्छा अगे दिखने में तो इसको में हैंद फिड़िंग करने वलाओ तो मेरा देफ तरह देखें है है कर लोकि हथा है गाओ का एक भाले लेके आया मे तुम्हेर ले है तो बहुत तो इसका भी फीड होगा सब तो भाई ने राक्ते गया है तो इसको मैं दोस्तों जो हैं फीडिंग फर्मूला आता है जो मैंने ख्लीप खर्ट से मंगाया था यह वो पाउडर हैं फीडिंग तो इसको हलका सा गरम पनी में यह लेने का तो दीन में पुरा पानी में आचे तरह से मिलने में तो जाइदा घारा नहीं करने का पुड़ा पतला करके रखना है यह यह ज्यादे से ज्यादा एक मिनिट लग जाएगा यह पूरे मिलने में इसको अब समश से भीखला सकते शमश से चाब पगरूगी तो यह बहुती आसाने से बहुत सुदिर से खाले गाइश देख लिए बहुत भिखा लेता है अगर आपका बस टब स्थे नहीं है तो आप ỉनिघ का भी अब अगर आपका वस टाइम नहीं है तो इसा श्रिंज लेने का और सामने आपका नरम बला जो पाइप आता है तो यह देख यह पूरे अस्चतर से मिला कर यह देखो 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 इसका इतना सब भूँख लग गया यह अंदर अटमेटिक ले लेगा और धीरे धीरे इसको आप पिलाने का तो बहुत ही इजी है और बहुत ही आसान है तो मैंने इसको 20 ml दिया दिन में तो मतलब 10-12 ml दोगे तो तो भी सो लगा दिन में पास्टे से बार अगर 20 ml दोगे तो दिन में कम से कम तीन बार आप फिटिंग करें सकते हैं यह देखिए यह पुड़ा फूल फिटिंग हो गया है तो इसका बिंदास रहेगा यह पुड़ा हेल्दी रहेगा जो हैंट फिटिंग फर्मला आता है तो बहुत ही अच्छा है मतलब उसके क्या है जो पेरोड टाइप क्या जो बज़ी जा रहे हैं बहुत सारे बाठ है मेरा बस आप लोग देखें किया क्या है मेरा बस अच्छा है वर शेखें टाइप मेरा जो रहे हैं वर वर बाठ है रहे है क्या है जो जो रहे हैंट रहे हैं ंता रहे है क्या है